बागी बढ़ती ग्रेट थर्ड की जरूर आ रही है प्यार रहें सजग रहें और पर दस जुलाई को जो आपका बजट आ रहा है उसके तहत एक खुशी का मोका भी है कि ग्रेट थर्ड की बहुत अच्छी बढ़ती होगी लेकिन उससे पहले एक नया विवाद हम सब के शामन हुँ उसमें 50% से भी ज्यादा महिलाएं सेलेक्ट हो रही हैं यह मैं जानता हूं और यह आप लोग भी जानता हैं ग्रासरूम में जब मैं खड़ा होता हूं तो मुझे लड़कियों की चेहरे दिखाई देते हैं और पढ़ने वालों की शंख्या में भी लड़कियां बहुत हैं और यहा मिद्ध नहीं हारती हैं प्रखया पर परिस्थथी के बावजूद यह बहुत अक्ठा कर जाती हैं पर करति ने इन को इसा ही बनाये इनको गोलों पर रखने के लिए बच्चों को रखने के लिए इनकी जृत पड़ेगी तो ऐसे कुछ उस्त वोगरवाना सिख लेना, उनको थोड़ा पोटी वोटी साप करना सिख लेना, दूदूद पिलाना सिख लेना, तुम लोगों ने बहुत कमाया है, वैसे भी क्या है, आब इनको आग करने दो नो करें, तुम एक बार घर को संभाल कर देखो, क्या फरक पड़ता है? चलेंजेज को स्वीकार करो वहीं, देखो इसी बात यही है, तो यह फेसला कोर्ट में, जा करें, तो गल्स को अली 50% है, पचास परसेंट क्यों गल्स फिर 50% से आगे भी तो जाएंगे जो इंटलिजेंट लड़किया होंगे, वो 50% से बारवाली सिमां भी तो जाएंगे, त लड़की तरफ थे लड़की तरफ एक बार देख ले लड़की तरफ लड़की की तरफ लड़का चे 10 तिन लगातार देख लेगे, लड़की के एमोशन्स पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लड़की की तरफ एक बार लड़की कलास में लाइबरेरी में कहें भी एक बार मुश्कुरा दे मैं हंडिड परसंट कह रहा हूं कि वो लड़का बीस दिन पत्सीस दिन पड़ाई में मन लग जाए लगी ने सकता तो बावले तो वे सही है नमून आगया तो इसको उनको लग रहा कि अब तो खत्म हो गया है अशा नहीं कि कुछ खत्म हो गया थे तारी करू के तो अबी भी बहुत संभाव ना है ऐसा कुछ नहीं नहीं बट यह जल्दी आवी करता है जो मैं चीजे बता रहा हूं ठीक ना लड़की तो बोल ड़ेके तो तो यह थोड़ा से को कहा थे कि मेरे लिए सीट रखना तो यह तीन गटे पहले कोचिंग आंके बेड़ जाएं कि ईसने का यह सीट रखनी है अठ तु तु तीन गटे पहले आरा उस में अभधाय करता रूम पर नहीं उसने कहा है मतलब उसके लिए तो कुछ भी करेंगे तो आदे बेकुब तो वेसे हैं ये फिर ऐसे डिसीजन इनको और इमोशनली ये मनोबल तो कमजोर होई जाता है खर और बताओ लड़कियों का बभी से बहुत अच्छा हैं लड़कियों को विरोध जदा हो मत टेंशन लेना आप में अच्छी है आप हमेशा जिंदगी में राज करोगी याद रखना ये तनाओ कभी मत लेना कि सरम लड़कियों के लिए कुई ने उता तो आप ऐसे कैसे कह रहे हो लड़कियां हमेशा राज करेंगी उनमें बहुत कापिलियत है उनकी इमोशन इंटेंस बहुत गजब है और वो हर प्रिस्तिति में लड़ते वागे बढ अब लगों के हाथ में नहीं है मैंने कहा कि ग्रेट थर्ड की पड़ती जरूर आ रही है जो बच्चे सीरिश लिसको करना चाते हैं इसकी प्रिपिशन स्टार्ट कर दें ग्रेट सेकंड फेस्ट पहले से प्रस्तावित थी बट ग्रेट थर्ड का इनने हुआ है आप इसको अब कितनी जल्दी और कितना होता है बजट के ओड़ेगा आपके साब से रिट में एक प्रेट है तो बेखो सरकार इस पे नहीं कर पाई है कोई भी इंपूट हमें नहीं मिला है पर रिट एक रिट तो होगी होगी अब उस रिट बेस पे सेलेक्शन करते हैं को तो अब सरक कि रहा है और बताएं कि सेकंग फैस्ट में लागू नहीं है फिप्टी परसंट के ओल ग्रेट थाड में ही लागू है कि उनका लोजिक है ग्रेट थाड में महिलाओं के ससकतिकन के जरूरी है और प्रात्मी कुर उच्छ प्रात्मिक लेवल पे महिलाएं बहुत अच्छा पड़ा सकती है और कहीं नहीं महिलाएं पिछड रही है उनके पास कुछ ऐसे लोजिक आया होंगे मुझे तु लगता नहीं कि महिलाएं कहीं पिछड रही है महिलाएं बहुत अच्छा कर रही है हर बड़ते में बढ़ फिर भी सरकार के उपर कुछ इन्फूट मिलते हैं स कर सकता है उनके पक्स वीपक्स की बातें कर सकता है बाकि जो भी है वो बेटर है अब इस निन्ने की ऊपर तुम रोना सुरू करो उससे बेट रही है कि अपने आपको स्ट्रॉंग बनाना सुरू करो मैं तो यही कहता हूँ मैं साइस चीजगा समर्थक हूं कि इस पे आप टाइम खराब करते हूं तो मुर्कता है इस पर टाइम खराब करने के बजाए ये देखो कि हम प्रिप्रिशन अच्छे बेहतर तरह कैसे कैसे बनाएं इस जमाने में आने वाले संकटों से हम कैसे लड़ पाएंगे जब तक अपने आपको स्ट्रोंग नहीं बनाओगे तब तक को भी डिसीजन हो तुम्हें कमजोर बनाएगा तो कोशिशे करो कि आप अपने आपको इक बैतरीन इंसान के रूप में कैसे बनाएंगे बहुजरोरी चलिए थैंक्यू वरी मच आज के शेशन के लिए जल्दी ग्रेड सेकंड और ग्रेड फेस्ट के रणनीती को लेकर मैं एक वीडियो अगले वीक में बनाऊंगा सिर्फ बहुत अच्छी किताबे सजेस्ट करते वे कि ये स्टेजिया फॉलो करना उसके बाद कुछ देखने के आउशक्ता नहीं पड़ेगी इमानदारी से कुछ चीज़ें मैं आप लोगों के साथ सेर करूंगा